नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। यह BSR government arts college Alwar के Political Science डिपार्टमेंट का यूट्यूब चैनल है और हम आज के इस व्याख्यान में BA Part-II के पेपर फर्स्ट, जिसका नाम है प्रमुख राजनीतिक व्यवस्थाएँ, का अध्ययन करेंगे। और इस, इस पेपर के अंतर्गत जो टॉपिक हमारा चल रहा है वह है ब्रिटेन का संविधान। और आज हम जिस महत्वपूर्ण बात की चर्चा करने जा रहे हैं उसका नाम है प्रधानमंत्री के कार्य और शक्तियां। हमने अपने पिछले व्याख्यान में प्रधानमंत्री के बारे में कुछ परिचय प्राप्त किया था कि ब्रिटेन में प्रधानमंत्री का पद कैसे विकसित हुआ, उसकी नियुक्ति कौन करता है और किस प्रकार वह पद अनौपचारिक है, और थोड़ी जानकारी हमने उप प्रधानमंत्री के बारे में भी प्राप्त की थी। उसी कड़ी में हम आगे बढ़ते हुए आज के इस व्याख्यान में प्रधानमंत्री के कार्य और शक्तियों की चर्चा करेंगे विभिन्न शीर्षकों के अंतर्गत कि प्रधानमंत्री को कौन-कौन सी शक्तियां ब्रिटेन की शासन व्यवस्था में प्राप्त हैं। ब्रिटेन की शासन व्यवस्था में प्रधानमंत्री की स्थिति सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इस बात की चर्चा हमने जो प्रधानमंत्री से संबंधित पहला व्याख्यान था उसमें की थी कि ब्रिटिश, ब्रिटेन की जो शासन व्यवस्था है उसमें प्रधानमंत्री की जो स्थिति है वह सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जेनिंग्स ने इसी कारण प्रधानमंत्री को संपूर्ण विधान की आधारशिला बताया है। तो ये छोटी-छोटी बातें जो हैं, तथ्य जो हैं, इनको आप ध्यान रखिए और अपनी नोटबुक के अंतर्गत लिख लीजिए कि संपूर्ण विधान की आधारशिला किसने कहा है प्रधानमंत्री को, ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री हैं उनको किसने संपूर्ण विधान की आधारशिला बताया है। तो आपको नाम याद रखना है जेनिंग्स का। हम आगे बढ़ते हैं। सर सिडनी लो ब्रिटिश प्रधानमंत्री के संबंध में लिखते हैं कि संसद में निश्चित बहुमत के रहते इंग्लैंड का प्रधानमंत्री वह सब कार्य कर सकता है जिसको जर्मनी का सम्राट और अमेरिका का राष्ट्रपति भी नहीं कर सकता। तो जो ब्रिटेन में प्रधानमंत्री की जो स्थिति है उसको स्पष्ट करते हुए सर सिडनी लो क्या कहते हैं उसकी शक्तियों और कार्यों के बारे में कि अगर संसद में निश्चित बहुमत है तो इंग्लैंड का प्रधानमंत्री वह सब कार्य कर सकता है जो जर्मनी का सम्राट और अमेरिका राष्ट्रपति भी नहीं कर सकता।
प्रधानमंत्री को जो व्यापक शक्तियाँ प्राप्त हैं उनकी चर्चा हम निम्न प्रकार से आपके साथ करेंगे विभिन्न शीर्षकों के माध्यम से। पहली बात इसके संबंध में क्या है, जो कार्य और शक्तियाँ, उसमें पहली बात क्या है, मंत्रिमंडल का निर्माण। वैधानिक रूप से मंत्रिमंडल के सदस्यों की नियुक्ति प्रधानमंत्री के परामर्श से सम्राट द्वारा की जाती है। वैधानिक रूप से या सैद्धांतिक रूप से जो मंत्रिमंडल के सदस्य होते हैं या कैबिनेट के जो सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति प्रधानमंत्री के परामर्श से सम्राट द्वारा की जाती है। किंतु वास्तविकता में मंत्री की, मंत्रियों की नियुक्ति में सम्राट का कोई हाथ नहीं होता। प्रधानमंत्री जिन व्यक्तियों को मंत्री पद पर नियुक्त करने की सिफारिश करता है, सम्राट उसे स्वीकार कर लेता है, अर्थात उन व्यक्तियों को मंत्री पद पर नियुक्त कर देता है जिन व्यक्तियों की सिफारिश प्रधानमंत्री के द्वारा सम्राट से की जाती है। समझ में आया बच्चों आपको? हम आगे बढ़ते हैं। यद्यपि प्रधानमंत्री को अपने सहयोगियों का चुनाव करने में अपने दल के अंदर उनकी स्थिति, विभिन्न भौगोलिक क्षेत्रों और समुदायों के प्रतिनिधित्व, सदस्यों की दक्षता, उनकी समाज सेवा की भावना आदि का ध्यान रखना होता है। ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री अपने सहयोगियों का चुनाव अर्थात अपने मंत्रिमंडल के साथियों का चुनाव अपनी मर्जी से करता है, ऐसी बात नहीं है। उसको विभिन्न व्यक्तियों की स्थिति, भौगोलिक क्षेत्रों, विभिन्न समुदायों के प्रतिनिधित्व, उनकी दक्षता, समाज सेवा की भावना आदि को ध्यान में रखना होता है। लेकिन फिर भी अंतिम रूप से इस संबंध में प्रधानमंत्री की इच्छा ही सर्वोपरि होती है। वह चाहे जिस व्यक्ति को मंत्री पद पर नियुक्त कर सकता है। यद्यपि ब्रिटेन में एक दलीय मंत्रिमंडल की परंपरा है कि ब्रिटेन में एक दलीय मंत्रिमंडल का निर्माण होता है, ऐसी परंपरा है, लेकिन प्रधानमंत्री अपने दल से बाहर के व्यक्ति को भी मंत्रिमंडल में ले सकता है यदि किसी विशेष कार्य को करने के लिए वह उपयुक्त हो। ठीक है ना। तो एक दलीय मंत्रिमंडल का निर्माण होता है, ऐसी परंपरा ब्रिटेन में है। जिस दल को लोक सदन में बहुमत प्राप्त होता है उसी दल में से मंत्रिमंडल का निर्माण होता है। लेकिन यदि किसी विशेष कार्य करने के लिए किसी अन्य व्यक्ति की आवश्यकता है तो प्रधानमंत्री अपने दल से बाहर के व्यक्ति को भी मंत्रिमंडल में मंत्री पद प्रदान कर सकता है। उदाहरण के लिए बाल्डविन ने 1924 में चर्चिल को वित्त मंत्री नियुक्त कर दिया, यद्यपि उस समय चर्चिल को दल में महत्वपूर्ण स्थिति प्राप्त नहीं थी। ऐसे ही अन्य उदाहरण देखने को हमें मिलते हैं जो ये सिद्ध करते हैं कि अपने सहयोगियों के चुनाव में प्रधानमंत्री द्वारा अपने स्वविवेक का उपयोग किया जा सकता है।
इसके अतिरिक्त अपने सहयोगियों के चुनाव के अतिरिक्त वह उनके बीच विभागों का वितरण भी करता है और इस संबंध में प्रधानमंत्री का निर्णय अंतिम होता है और जो निर्णय प्रधानमंत्री करता है उसे अस्वीकार नहीं किया जाता। यदि कोई उस पद प्रधानमंत्री के फैसले को, निर्णय को अस्वीकार करता है तो उसका, उस व्यक्ति का कभी-कभी राजनीतिक जीवन भी समाप्त हो जाता है। तो सामान्य रूप से उसके निर्णय को अस्वीकार नहीं किया जाता। अब बात करते हैं मंत्रिमंडल का कार्य संचालन। जो दूसरी शक्ति है या दूसरा कार्य है प्रधानमंत्री का, क्या है? मंत्रिमंडल का कार्य संचालन। प्रधानमंत्री न केवल मंत्रिमंडल का निर्माण करता है अपितु वरन उसकी समस्त कार्यवाही का संचालन भी प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है। प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल की बैठकों का सभापतित्व करता है, अर्थात उनकी अध्यक्षता करता है। जो कैबिनेट की बैठकें होती हैं उनकी अध्यक्षता या सभापतित्व प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है और जो मंत्रिमंडल की कार्यविधि होती है, जो एजेंडा होता है, उस पर प्रधानमंत्री का पूरा नियंत्रण होता है। प्रत्येक मंत्री किसी मुख्य प्रस्ताव को प्रस्तुत करने के पूर्व प्रधानमंत्री की राय अवश्य लेता है और यह बात उसे मंत्रिमंडल का पथ प्रदर्शक बना देती है। जब कभी कोई मंत्री द्वारा कोई प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाता है तो उससे पहले प्रधानमंत्री की राय ली जाती है और इस स्थिति में वह मंत्रिमंडल का पथ प्रदर्शक बन जाता है। मंत्रिमंडल के निर्माण तथा नीति निर्धारण में प्रधानमंत्री का सर्वोपरि हाथ रहता है। जो मंत्रिमंडल का निर्माण होता है और जो नीति निर्धारण किया जाता है मंत्रिमंडल के द्वारा, उसमें प्रधानमंत्री का सर्वोपरि हाथ रहता है। यद्यपि मंत्रिमंडल के अंतर्गत विभिन्न विषयों पर गोपनीय किंतु स्वतंत्र विचार विमर्श की प्रक्रिया को अपनाया जाता है और विवादास्पद विषय पर मतदान की प्रक्रिया को भी अपनाया जा सकता है, किंतु सामान्यतया प्रधानमंत्री का विचार ही निर्णायक होता है। अर्थात अंतिम रूप से निर्णय किसका मान्य होता है? प्रधानमंत्री का, और मंत्रिमंडल उसे अपने निर्णय के रूप में स्वीकार कर लेता है। तो मंत्रिमंडल का कार्य संचालन उसका दूसरा महत्वपूर्ण कार्य है। तीसरा है मंत्रिमंडल का अंत। विधि के अनुसार मंत्रियों को पदच्युत करने का अधिकार सम्राट का विशेषाधिकार होता है। विधि के अनुसार यानी सैद्धांतिक रूप से मंत्रियों को पदच्युत अपने पद से हटाने का जो अधिकार है वह सम्राट का विशेषाधिकार माना गया है। लेकिन व्यवहार में ब्रिटेन में क्या परंपरा स्थापित हो गई है कि इस अधिकार का प्रयोग सम्राट द्वारा प्रधानमंत्री की सलाह पर या मंत्रणा पर किया जाता है।
आप एक एक बात को ध्यान से सुनिएगा और आप भी साथ में पढ़ने का प्रयास कीजिए कि ये जो कोई भी सेंटेंस हम पढ़ रहे हैं, कोई वाक्य जो हम पढ़ रहे हैं, वह क्या कहना चाह रहा है, उसका सार क्या है, उसका निचोड़ क्या है। तो विधि के अनुसार मंत्रियों को पदच्युत करने का अधिकार सम्राट का विशेषाधिकार है, लेकिन व्यवहार में ब्रिटेन में क्या परंपरा है कि इस अधिकार का प्रयोग सम्राट द्वारा प्रधानमंत्री की मंत्रणा या सलाह के आधार पर किया जाता है। प्रधानमंत्री को अधिकार है कि वह अपने एक या अधिक सहयोगियों की पदच्युति या संपूर्ण मंत्रिमंडल के अंत की सिफारिश सम्राट से कर सकता है। हम दोबारा देखते हैं इसको कि प्रधानमंत्री को क्या अधिकार है कि वह अपने एक या अधिक सहयोगियों की, यानी मंत्रिमंडल के एक या अधिक जो सदस्य होते हैं उनकी पदच्युति या संपूर्ण मंत्रिमंडल के अंत की सिफारिश सम्राट से कर सकता है। प्रधानमंत्री चाहे तो किसी एक या दो या तीन मंत्रियों को हटाने की सिफारिश सम्राट से कर सकता है या संपूर्ण मंत्रिमंडल को भंग कर देने की या उसका अंत कर देने की सिफारिश करने का अधिकार प्रधानमंत्री को है सम्राट के माध्यम से। यदि प्रधानमंत्री स्वयं त्यागपत्र दे दे तो उसके त्यागपत्र के साथ पूरा मंत्री परिषद या मंत्रिमंडल भंग हो जाता है और प्रधानमंत्री से अंतिम रूप से असहमत मंत्री को त्यागपत्र देना ही होता है। तो दो बातें आई हैं इन वाक्यों के अंतर्गत। यदि प्रधानमंत्री अपने पद का त्याग कर देता है तो संपूर्ण मंत्री परिषद भी त्यागपत्र माना जाता है, संपूर्ण मंत्री परिषद भंग हो जाती है। इसके अलावा यदि कोई मंत्री प्रधानमंत्री से असहमत है तो उसे भी त्यागपत्र देना ही होता है। मंत्रिमंडल के अंतर्गत ही, इसी शक्ति के अंतर्गत ही मंत्रिमंडल के पुनर्गठन की शक्ति भी शामिल है। मंत्रिमंडल का पुनर्गठन भी प्रधानमंत्री कर सकता है। लास्की कहते हैं, वह अपने मंत्रिमंडल में जब चाहे तब और जैसा चाहे वैसे परिवर्तन कर सकता है। और इस प्रकार के उदाहरण हमें वहाँ देखने को मिलते हैं, जिनको आप आ, कि कब इस प्रकार की शक्ति का, पुनर्गठन की शक्ति का प्रधानमंत्री द्वारा प्रयोग किया गया। आपकी पुस्तक में कुछ उदाहरण दिए गए हैं। आ, जो मार्गरेट थैचर थी उसके समय की बात है, तो उस समय मंत्रियों में भारी बदलाव किए गए, उनके विभागों को बदला गया, कुछ का कुछ लोगों को बर्खास्त भी किया गया। ठीक है, तो मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री को प्राप्त इस स्थिति के आधार पर लास्की पुनः कहते हैं कि प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल का केंद्र बिंदु है, वह उसके निर्माण, उसके जीवन और उसके अंत में केंद्रीय स्थिति रखता है। यानी मंत्रिमंडल का निर्माण में और उसके कार्य संचालन में और उसके अंत में उसको केंद्रीय स्थिति प्राप्त होती है।
ठीक है, नेक्स्ट है शासन पर नियंत्रण का कार्य। सिद्धांत रूप में देश का शासन प्रमुख राजा होता है। देश का शासन प्रमुख कौन है? राजा। किंतु व्यवहार में शासन प्रमुख के सभी अधिकारों का प्रयोग कौन करता है? प्रधानमंत्री द्वारा उन अधिकारों का प्रयोग किया जाता है। शासन पर सर्वोच्च नियंत्रण रखने हेतु उसके द्वारा शासन के विभिन्न विभागों में समन्वय स्थापित किया जाता है। क्या कार्य करता है प्रधानमंत्री? शासन पर नियंत्रण रखने के लिए शासन के विभिन्न विभाग जो होते हैं उनमें समन्वय स्थापित करता है और वह यह कार्य विभिन्न विभागों के मंत्रियों में मध्यस्थता करते हुए और विभिन्न विभागों को आदेश निर्देश देते हुए करता है। राजकीय सम्मान प्रदान करने का कार्य भी सम्राट के द्वारा प्रधानमंत्री के परामर्श से ही किया जाता है। किसी को कोई राजकीय सम्मान प्रदान करना हो तो यह कार्य भी सम्राट जो है प्रधानमंत्री के परामर्श से करता है। इसी प्रकार जो सभी महत्वपूर्ण राजकीय पद होते हैं उन पर नियुक्तियां या तो प्रधानमंत्री द्वारा स्वयं की जाती है या उनके परामर्श के आधार पर सम्राट द्वारा की जाती है। जितने भी महत्वपूर्ण पद हैं ब्रिटेन के अंतर्गत, या उनमें से कुछ तो प्रधानमंत्री स्वयं नियुक्त करता है उनको, या फिर प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर सम्राट द्वारा उनकी नियुक्ति की जाती है। अंत में कोष का प्रथम लॉर्ड और कोष के संस्थापन मंडल का अध्यक्ष होने के कारण कोष के उच्च पदाधिकारियों के चयन में प्रधानमंत्री की सहमति आवश्यक होती है। जो राजकीय कोष है और उसके जो उच्च पदाधिकारी हैं उनकी नियुक्ति में, उनके चयन में भी प्रधानमंत्री की सहमति आवश्यक होती है। नेक्स्ट है परराष्ट्र संबंधों का संचालन, यानी अन्य राष्ट्रों के साथ अपने संबंधों का संचालन, या दूसरे शब्दों में कहें तो विदेश संबंधों का संचालन का अधिकार भी ब्रिटेन में प्रधानमंत्री को प्राप्त है। प्रधानमंत्री का एक महत्वपूर्ण अधिकार और कार्य परराष्ट्र संबंधों का संचालन है। परराष्ट्र मंत्रालय चाहे उसके पास हो या न हो, यानी विदेश विभाग या विदेश मंत्रालय चाहे उसके पास है या ना है, चाहे नहीं है, परराष्ट्र संबंधों के सुचारू संचालन का अंतिम दायित्व उसका ही समझा जाता है। जो परराष्ट्र मंत्रालय है चाहे उसके पास हो या न हो, लेकिन परराष्ट्र संबंध संबंधों के सुचारू संचालन का अंतिम दायित्व प्रधानमंत्री का ही होता है। दूसरे देशों के साथ किए जाने वाले महत्वपूर्ण समझौतों पर ब्रिटेन की ओर से परराष्ट्र मंत्री, मंत्री के द्वारा नहीं, परराष्ट्र मंत्री यानी विदेश मंत्री के द्वारा नहीं, प्रधानमंत्री के द्वारा ही हस्ताक्षर किए जाते हैं। जो अन्य देशों के साथ ब्रिटेन महत्वपूर्ण समझौते जो करता है उन पर विदेश मंत्री या परराष्ट्र मंत्री के हस्ताक्षर नहीं होते, प्रधानमंत्री के ही हस्ताक्षर होते हैं। तो एक महत्वपूर्ण कार्य क्या है? परराष्ट्र संबंधों का या विदेश संबंधों का संचालन करना। नेक्स्ट है लोक सदन का नेतृत्व।
लोक सदन के बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री पद प्राप्त होता है। आप लोग ये बात भली भांति जानते हैं कि लोक सदन में जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है उसी दल के नेता को सम्राट द्वारा प्रधानमंत्री पद प्रदान किया जाता है और उसके द्वारा शासन प्रमुख के साथ साथ लोक सदन के नेता के रूप में भी कार्य किया जाता है। जो प्रधानमंत्री होता है न केवल शासन प्रमुख के रूप में कार्य करता है, साथ साथ लोक सदन के नेता के रूप में भी वह कार्य करता है और लोक सदन का नेतृत्व करता है। प्रधानमंत्री अपने मंत्रियों के साथ संसद में संपूर्ण व्यवस्थापन का कार्य संचालन करता है। संसद में जो कानून निर्माण संबंधी कार्य हैं, जिन्हें व्यवस्थापन कार्य कहते हैं, उनका संचालन प्रधानमंत्री द्वारा करता है, किया जाता है अपने मंत्रियों के साथ में। वह व्यवस्थापन के संबंध में नीति निर्धारित कर संसद का पथ प्रदर्शन करता है। कानून निर्माण के संबंध में नीति निर्धारण करता है प्रधानमंत्री और इस प्रकार वह संसद का पथ प्रदर्शन करता है। समस्त सरकारी विधेयक उसी के निरीक्षण में और उसके परामर्श के अनुसार ही तैयार किए जाते हैं और वार्षिक आय व्यय यानी बजट तैयार करने में भी प्रधानमंत्री का प्रमुख हाथ रहता है। सदन के अध्यक्ष तथा विरोधी दल के नेता के परामर्श से वह संसद का समय विभाजन करता है और कार्यक्रम तैयार करता है। दलीय सचेतकों के माध्यम से वह दल के सदस्यों को आवश्यक आदेश देता है। संसद में शासन की नीति से संबंधित अंतिम तथा अधिकृत घोषणा प्रधानमंत्री के द्वारा ही की जाती है। तो शासन की नीति से संबंधित जो घोषणा होती है वह प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है, अंतिम और अधिकृत घोषणा। लोक सदन के नेता के रूप में उसकी एक अन्य महत्वपूर्ण शक्ति क्या है? लोक सदन को विघटित करना। प्रधानमंत्री सम्राट को लोक सदन विघटित करने की सिफारिश करता है और सम्राट उसे साधारणतया स्वीकार कर लेता है, उसे अस्वीकार वह नहीं करता। और प्रधानमंत्री के हाथ में यह बहुत ही शक्तिशाली अस्त्र होता है जिसके आधार पर वह लोक सदन के सदस्यों को अनुशासित और नियंत्रित रखता है। प्रधानमंत्री द्वारा लोक सदन का नेतृत्व किए जाने के कारण बजट सहित व्यवस्थापन का समस्त कार्य प्रधानमंत्री की इच्छानुसार ही संपन्न होता है और इसी कारण ब्रिटिश प्रधानमंत्री को अमेरिकी राष्ट्रपति से भिन्न और उच्च स्थिति प्राप्त हो जाती है। रैमजे मोर लिखते हैं, उसको इतनी अधिक शक्तियाँ प्राप्त हैं जितनी कि संसार में अन्य किसी संवैधानिक शासक को, यहाँ तक कि संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति को भी प्राप्त नहीं है। जब तक लोक सदन में उसके दल का बहुमत रहता है वह ऐसे कार्य करता है जो कि एक राष्ट्रपति भी नहीं कर सकता।
ठीक है, अब नेक्स्ट है मंत्रिमंडल और सम्राट के बीच की कड़ी। जो प्रधानमंत्री जो होता है वह मंत्रिमंडल और सम्राट के बीच की एक कड़ी होता है, यानी मंत्रिमंडल और सम्राट को जोड़ने का कार्य प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है। प्रधानमंत्री सम्राट का मुख्य परामर्शदाता तथा मंत्रिमंडल और सम्राट के बीच संपर्क स्थापित करता होता है। प्रधानमंत्री जो है सम्राट का मुख्य परामर्शदाता है और मंत्रिमंडल और सम्राट के बीच संपर्क स्थापित करने वाला, करने वाली प्रमुख कड़ी होता है। मंत्रिमंडल के जो निश्चय होते हैं और शासन संबंधी अन्य जो निर्णय होते हैं उसकी सूचना प्रधानमंत्री सम्राट को देता है और इनके संबंध में सम्राट द्वारा किए गए परामर्श को वह मंत्रिमंडल तक पहुंचाता है। तो इस प्रकार वह मंत्रिमंडल सम्राट के बीच एक कड़ी का कार्य करता है। 19वीं सदी तक प्रधानमंत्री की उपेक्षा करके अन्य मंत्री सम्राट से सीधा संपर्क स्थापित कर लेते थे, लेकिन अब वहां यह परंपरा स्थापित हो गई है कि अन्य मंत्री प्रधानमंत्री की सहमति से ही सम्राट से भेंट कर सकते हैं, अर्थात उससे मिल सकते हैं प्रधानमंत्री की सहमति से ही। प्रधानमंत्री का यह सामान्य सा प्रतीत होने वाला कार्य व्यवहार में पर्याप्त महत्व रखता है। अगली जो कार्य है प्रधानमंत्री का वह क्या है? अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में ब्रिटेन का प्रतिनिधित्व करना। राजनीतिक, आर्थिक और अन्य महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में ब्रिटेन का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री के द्वारा ही किया जाता है। चाहे राजनीतिक सम्मेलन हो, आर्थिक हो या अन्य महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हो, उनमें ब्रिटेन का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री के द्वारा ही किया जाता है। राष्ट्रमंडलीय देशों के साथ संबंध। राष्ट्रमंडलीय देशों के साथ संबंध। तो राष्ट्रमंडल क्या है, यहाँ पर समय नहीं है आपको बताने के लिए, आप अपनी पुस्तक में या नेट पर आप लोग सर्च कीजिएगा कि राष्ट्रमंडल किसे कहते हैं, ठीक है ना। तो राष्ट्रमंडलीय देशों के साथ संबंध। ब्रिटिश प्रधानमंत्री का यह भी कार्य है कि वह राष्ट्रमंडलीय देशों से संपर्क स्थापित रखे और महत्वपूर्ण विषयों में उनसे परामर्श लेता रहे। राष्ट्रमंडलीय देशों के विचार विमर्श के लिए प्रधानमंत्री समय समय पर उनका सम्मेलन बुलाते रहते हैं और इस सम्मेलन की अध्यक्षता भी ब्रिटिश प्रधानमंत्री द्वारा ही की जाती है। तो एक कार्य क्या हो गया, राष्ट्रमंडलीय देशों के साथ संबंधों को बनाए रखने का कार्य प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री राष्ट्र का नायक। इन सब के अतिरिक्त जिनकी चर्चा हमने भी की है, एक तथ्य जो प्रधानमंत्री को ब्रिटिश राजनीति में सर्वाधिक महत्वपूर्ण बना देता है यह है कि वर्तमान समय में सामान्य निर्वाचन प्रधानमंत्री का ही निर्वाचन होता है। राजनीतिक दलों के द्वारा अपनी नीतियों के आधार पर नहीं, वरन अपने नेता के व्यक्तित्व के आधार पर चुनाव लड़ा जाता है। जो प्रधानमंत्री का चुनाव होता है वह जो सामान्य निर्वाचन जो होता है ब्रिटेन में, वह प्रधानमंत्री का ही निर्वाचन माना जाता है। वह राजनीतिक दलों की नीतियों के आधार पर निर्वाचन नहीं होता, वरन दोनों दल अपने नेता के व्यक्तित्व के आधार पर चुनाव लड़ते हैं। जेनिंग्स कहते हैं, सामान्य निर्वाचन प्रधानमंत्री का ही निर्वाचन है। मतदाता जो चुनाव परिणाम निश्चित करते हैं, वे न तो किसी दल का समर्थन करते हैं, न किसी नीति का ही, वरन वे एक नेता का समर्थन करते हैं। और इस प्रकार जो प्रधानमंत्री होता है वह संपूर्ण राष्ट्र के नायक के रूप में उभरकर सामने आता है। जब चुनाव ही प्रधानमंत्री के नाम पर होते हैं और मतदाता प्रधानमंत्री का जो नेता जो होता है, राजनीतिक दल का नेता जो होता है, उसके आधार पर मतदान करते हैं, तो जो प्रधानमंत्री नियुक्त होता है बाद में वह व्यक्ति वह राष्ट्र का नायक के रूप में उभरकर सामने आता है। तो संक्षेप में हम कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री मंत्रिमंडल का प्रधान, संसद का नेता, सामान्य नीति से संबंधित विषयों पर सम्राट के विचार विनिमय करने का माध्यम, देश में दल का सर्वमान्य नेता और सर्वोच्च राजनीतिक शक्ति का मूर्तिमान स्वरूप होता है। तो इस प्रकार आज के व्याख्यान में हमने विभिन्न शीर्षकों के माध्यम से ब्रिटेन के संविधान, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के कार्य और शक्तियों की, उसके अधिकारों की हमने यहाँ चर्चा की है। आप एक एक करके पहले तो आपको ये जो विभिन्न शीर्षक हैं उनको याद रखिएगा कि जब अगर ये प्रश्न आ जाए तो आपको इन शीर्षकों के माध्यम से ब्रिटिश प्रधानमंत्री की शक्तियों और कार्यों को समझाना है और अपने उत्तर को सार्थक रूप से बिना किसी अन्य सामग्री को उसमें सम्मिलित करते हुए, केवल अपने काम की सामग्री को शामिल करते हुए अपना आंसर उत्तर पुस्तिका में लिखना है। लेकिन उससे पहले आपको इस टॉपिक को कई बार पढ़ना होगा, इस वीडियो को कई बार देखना होगा, ताकि आप इस टॉपिक को बेहतर तरीके से समझ सकें। तो बच्चों धन्यवाद, और इस व्याख्यान की पीडीएफ फाइल को आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से डाउनलोड भी कर सकते हैं। आपसे फिर मुलाकात होगी।